गणना ग्रंथ, सीनई से प्रस्थान की तैयारी, जनगणना, अध्याय एक, गणना के नियम। मिस्र देश से बाहर आने पर दूसरे वर्ष के दूसरे महीने के पहले दिन प्रभु ने सीनई के उजाड़ खंड में दर्शन कक्ष में मूसा से ये कहा, तुम कुलों और घरानों के अनुसार सारे समुदाय के उन सब पुरुषों की गणना करो जो सैनिक सेवा के योग्य हों और जिनकी अवस्था बीस वर्ष या इससे अधिक हो। तुम हारून के साथ उन पुरुषों का उनके दल के अनुसार नाम लिखवाओ। प्रत्येक वंश का एक ऐसा पुरुष तुम्हारी सहायता करेगा जो अपने घराने का मुखिया हो। तुम्हारी सहायता करने वालों के नाम ये हैं। रूबेन के लिए शदेऊर का पुत्र एलीसूर, सिमोन के लिए सुरीशद्दै का पुत्र शलूमीएल, यूदा के लिए अम्मीनादाब का पुत्र नहशोन, इस्साकार के लिए सुआर का पुत्र नतनेल, जुबलोन के लिए हेलोन का पुत्र एलियाब, यूसुफ के पुत्र एफ्राईम के लिए अम्मीहूद का पुत्र एलीशामा और मनस्से के लिए पदहासूर का पुत्र गमलीएल, बेन्यामीन के लिए गिदोनी का पुत्र आबीदान, दान के लिए अम्मीशद्दै का पुत्र अहीएजेर, आशेर के लिए ओक्रान का पुत्र पगीएल, गाद के लिए दऊएल का पुत्र एल्यासाफ और नफ्ताली के लिए एनान का पुत्र अहीरा। यही समुदाय में से नियुक्त किए गए। ये अपने अपने वंशों के नेता और इजरायली कुलों के मुखिया थे।
इस पर मूसा और हारून ने उन नियुक्त पुरुषों को बुलवाया और दूसरे महीने के पहले दिन सारे समुदाय को एकत्रित किया। बीस वर्ष या इससे अधिक के सब पुरुषों का अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। प्रभु ने मूसा को जैसा आदेश दिया था, उसी तरह उसने सीनई के उजाड़ खंड में लोगों की जनगणना की। इज़राइल के पहलोठे पुत्र रूबेन के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या छियालीस हजार पाँच सौ थी। सिमोन के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या उनसठ हजार तीन सौ थी। गाद के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या पैंतालीस हजार साढ़े छह सौ थी। यूदा के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या चौहत्तर हजार छह सौ थी। इस्साकार के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या चौवन हजार चार सौ थी। जबूलोन के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या सत्तावन हजार चार सौ थी। यूसुफ के पुत्र एफ्राईम के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या चालीस हजार पाँच सौ थी।
यूसुफ के पुत्र मनस्से के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या बत्तीस हजार दो सौ थी। बेन्यामीन के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या पैंतीस हजार चार सौ थी। दान के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या बासठ हजार सात सौ थी। आशेर के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या इकतालीस हजार पांच सौ थी। नफ्ताली के सब पुरुष वंशजों का, जो सैनिक सेवा के योग्य थे और जिनकी अवस्था 20 वर्ष या इससे अधिक थी, अपने कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया गया। उनकी संख्या तिरपन हजार चार सौ थी। यही मूसा और हारून द्वारा की गई गणना की संख्याएँ हैं। इज़राइलियों में से बारह नेताओं ने हर वंश के एक प्रतिनिधि ने उनकी सहायता की। इज़राइल में जो पुरुष 20 वर्ष और इससे अधिक के थे तथा जो सैनिक सेवा के योग्य थे, उन सब इज़राइलियों की उनके घरानों के अनुसार गणना की गई। उनकी कुल संख्या छह लाख तीन हजार साढ़े पांच सौ थी। लेवियों की कार्य व्यवस्था। अन्य इज़राइलियों के साथ लेवियों का अपने कुलों के अनुसार नामांकन नहीं किया गया, क्योंकि प्रभु ने मूसा से कहा था, लेवी वंश का नामांकन नहीं करोगे और अन्य इज़राइलियों के साथ उनकी जनगणना नहीं करोगे। तुम लेवियों को विधान पत्र के तंबू और उसके सारे साज सामान पर नियुक्त करोगे। वे तंबू और उसका सारा साज सामान ढोएँगे। वे उसकी देखभाल करेंगे और उसके चारों ओर पड़ाव डाला करेंगे।
जब जब तंबू को आगे ले जाना होगा तो लेवी उसे उखाड़ेंगे, और जब जब तंबू को खड़ा करना होगा तो लेवी ही ये काम करेंगे। यदि कोई दूसरा उसके पास जाएगा तो उसे मृत्युदंड दिया जाएगा। अन्य इजरायली अपने अपने दल के अनुसार तंबू खड़े करेंगे। हर एक अपने पड़ाव में और अपने झंडे के पास रहेगा। किंतु लेवी विधान पत्र के तंबू के चारों ओर पड़ाव डालेंगे, जिससे इजरायली समाज पर कोई विपत्ति न आए। लेवी वंशी विधान पत्र के तंबू की देखभाल करेंगे। इजरायलियों ने ऐसा ही किया, ठीक वैसा ही जैसा प्रभु ने मूसा को आदेश दिया था। अध्याय दो, शिविर व्यवस्था। प्रभु ने मूसा और हारून से कहा, सभी इजरायली अपने दल के साथ, अपने घराने के झंडे के साथ अपना पड़ाव डालेंगे। वे दर्शन कक्ष के चारों ओर कुछ दूरी पर अपने पड़ाव डालेंगे। यूदावंशी पूर्व की ओर सूर्योदय की दिशा में अपने अपने दलों के अनुसार अपना झंडा खड़ा करेंगे। अम्मीनादाब का पुत्र नहशोन यूदा वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या चौहत्तर हजार छह सौ है। उसके पास इस्साकार वंशी अपना पड़ाव डालेंगे। सुआर का पुत्र नतनेल इस्साकार वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या चौवन हजार चार सौ है। फिर जबुलोन वंशी हेलोन का पुत्र अलियाब जबुलोन वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की कुल संख्या सत्तावन हजार चार सौ है। अपने अपने दलों के अनुसार यूदा के शिविर के नामांकित सैनिकों की कुल संख्या एक लाख छियासी हजार चार सौ है। वे पहले प्रस्थान करेंगे। रूबेन वंशी दक्षिण की ओर अपने अपने दलों के अनुसार अपना अपना झंडा खड़ा करेंगे। शदेऊर का पुत्र एलीसूर रूबेन वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या छियालीस हजार पांच सौ है।
उसके पास सिमोन वंशी अपना पड़ाव डालेंगे। सूरीशद्दै का पुत्र शलूमीएल सिमोन वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या उनसठ हजार तीन सौ है। फिर गाद वंशी दऊएल का पुत्र एल्यासाफ गाद वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या पैंतालीस हजार साढ़े छह सौ है। अपने अपने दलों के अनुसार रूबेन के शिविर के नामांकित सैनिकों की कुल संख्या एक लाख इक्यावन हजार साढ़े चार सौ है। प्रस्थान क्रम में उनका स्थान दूसरा होगा। इसके बाद अन्य पड़ावों के बीचों बीच लेवियों के पड़ाव के साथ दर्शन कक्ष प्रस्थान करेगा। वे अपने अपने तंबुओं के क्रम से अपने अपने झुंडों के साथ प्रस्थान करेंगे। एफ्राइम वंशी पश्चिम की ओर अपने अपने दलों के अनुसार अपना झंडा खड़ा कर दें। अम्मीहूद का पुत्र एलीशामा एफ्राइम वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या चालीस हजार पांच सौ है। उसके पास मनस्से वंशी पदाहसूर का पुत्र गमलीएल मनस्से वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या बत्तीस हजार दो सौ है। फिर बेन्यामीन वंशी गिदोनी का पुत्र अबीदान बेन्यामीन वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या पैंतीस हजार चार सौ है। अपने अपने दलों के अनुसार एफ्राइम के शिविर के नामांकित सैनिकों की कुल संख्या एक लाख आठ हजार एक सौ है। प्रस्थान क्रम में उनका स्थान तीसरा होगा। दानवंशी उत्तर की ओर अपने दलों के अनुसार अपना झंडा खड़ा करेंगे। अम्मीशद्दै का पुत्र अहीएजेर दान वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या बासठ हजार सात सौ है। उसके पास आशेर वंशी अपना पड़ाव डालेंगे। ओक्रान का पुत्र पगीएल आशेर वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या इकतालीस हजार पांच सौ है। फिर नफ्ताली वंशी एनान का पुत्र अहीरा नफ्ताली वंश का नेता होगा। उसके नामांकित सैनिकों की संख्या तिरपन हजार चार सौ है।
अपने अपने दलों के अनुसार शिविर के नामांकित सैनिकों की कुल संख्या एक लाख सत्तावन हजार छह सौ है। वे सब के बाद अपने अपने झंडों के साथ प्रस्थान करेंगे। अपने अपने घरानों के अनुसार नामांकित इजरायली यही हैं। अपने अपने दलों के अनुसार शिविरों के नामांकित सैनिकों की कुल संख्या छह लाख तीन हजार साढ़े पांच सौ है। प्रभु द्वारा मूसा को दिए गए आदेश के अनुसार लेवियों की गणना अन्य इजरायलियों के साथ नहीं की गई। प्रभु ने मूसा को जैसा आदेश दिया था, इजरायलियों ने ठीक वैसा ही किया। वे अपने झंडों के पास पड़ाव डाला करते थे और अपने अपने कुलों और घरानों के अनुसार प्रस्थान करते थे। अध्याय तीन। लेवियों का धर्म कर्म। जिस समय प्रभु ने सीनई पर्वत पर मूसा से बातें की, उस समय हारून और मूसा के पुत्र ये थे। हारून के पुत्रों के नाम ये थे: पहलौठा नादाब, अबीहू, एलाजार और ईतामार। हारून के इन पुत्रों का अभिषेक हुआ और इनकी नियुक्ति याजक कार्य के लिए हुई थी। नादाब और अबीहू की मृत्यु प्रभु के सामने हो गई थी, जबकि वे सीनई के उजाड़ खंड में प्रभु को अवैध अग्नि अर्पित करना चाहते थे। उनके कोई पुत्र नहीं था, इसलिए एलाजार और ईतामार ही अपने पिता हारून के निर्देशन में याजकीय काम करते थे। प्रभु ने मूसा से कहा, लेवी वंशियों को बुलाकर उन्हें याजक हारून की सहायता के लिए नियुक्त करो। वे तंबू की सेवा करेंगे और दर्शन कक्ष के सामने हारून तथा समस्त समुदाय का कार्यभार संभालेंगे। वे दर्शन कक्ष की सब सामग्रियों की देखभाल करेंगे और तंबू की सेवा करते हुए इजरायलियों के कर्तव्यों का पालन करेंगे। तुम इजरायलियों की ओर से लेवियों को हारून और उसके पुत्रों की सेवा में अर्पित करोगे। हारून और उसके पुत्रों को याजकीय सेवा में नियुक्त करो। यदि कोई अनधिकारी व्यक्ति ये करे तो उसका वध किया जाए।
प्रभु ने मूसा से यह भी कहा, मैं इज़राइलियों के बीच उनके पहलौठे पुत्रों के स्थान पर लेवियों को चुनता हूँ। लेवी वंशी मेरे ही होंगे। सब पहलौठे पुत्र मेरे हैं। जिस दिन मैंने मिस्र देश में सब पहलौठे बच्चों को मार डाला था, उसी दिन से मैंने इज़राइलियों में प्रत्येक पहलौठे बच्चे को, चाहे वो मनुष्य हो या पशु, अपना ही मान लिया है। इसलिए वे मेरे हैं। मैं प्रभु हूँ। लेवियों की गणना। सीनई के उजाड़ खंड में प्रभु ने मूसा से कहा, तुम सब पुरुष लेवी वंशियों का, जिनकी अवस्था एक महीना या इससे अधिक है, उनके कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन करो। मूसा ने प्रभु के आदेश के अनुसार उनका नामांकन किया। लेवी के पुत्रों के नाम ये हैं, गेर्शोन, कहात और मरारी। अपने अपने कुलों के अनुसार गेर्शोन के पुत्रों के नाम ये हैं, लिब्नी और शिमई। अपने अपने कुलों के अनुसार कहात के पुत्र ये हैं, अम्राम, यिसहार, हेब्रोन और उज्जीएल। अपने अपने कुलों के अनुसार मरारी के पुत्र ये हैं, महली और मूशी। ये हैं अपने अपने घरानों के अनुसार लेवियों के कुल। गेरेशोन से लिब्नी और शिमई के कुल उत्पन्न हुए। ये गेर्शोनियों के कुल हैं। इनमें एक महीने के बालक और इससे ऊपर के सब नामांकित पुरुषों की संख्या सात हज़ार पाँच सौ थी। गेर्शोन के कुटुंबियों के पड़ाव निवास के पीछे पश्चिम की ओर थे। गेर्शोनियों के घरानों का मुखिया लाएल का पुत्र एल्यासाफ था। गेर्शोनियों को दर्शन कक्ष में इन वस्तुओं की देखभाल करनी थी। निवास और तंबू, उसका आवरण, दर्शन कक्ष के प्रवेश का पर्दा, आँगन के पर्दे, निवास और वेदी के चारों ओर के आँगन के द्वार का पर्दा। उसके लिए सब आवश्यक रस्सियाँ और इन्हीं से संबंधित अन्य सब कार्य।
कहात से अम्राम, यिसहार, हेब्रोन और उज्जीएल के कुल उत्पन्न हुए। ये कहातियों के कुल हैं। इनमें एक महीने और इससे ऊपर के सब नामांकित पुरुषों की संख्या आठ हज़ार छह सौ थी। ये पवित्र स्थान की सेवा करते थे। कहात के कुटुंबियों के पड़ाव निवास के दक्षिण की ओर थे। कहातियों के घरानों का मुखिया उज्जीएल का पुत्र एलीसाफान था। इन्हें मंजूषा, मेज, दीप वृक्ष, वेदियों, सेवा कार्य में प्रयुक्त पवित्र स्थान की वस्तुओं और अंतरपट की देखभाल करनी थी और इन्हीं से संबंधित अन्य सब कार्य। लेवियों के नेताओं का प्रधान याजक हारून का पुत्र एलाजार था। उसका कार्य पवित्र स्थान की सेवा करने वालों का निरीक्षण करना था। मरारी से महली और मूशी के कुल उत्पन्न हुए। ये मरारियों के कुल हैं। इनमें एक महीने और इससे ऊपर के सब नामांकित पुरुषों की संख्या छह हज़ार दो सौ थी। मरारियों के घरानों का मुखिया अबीहैल का पुत्र सुरिएल था। उनका पड़ाव निवास के उत्तर की ओर था। मरारियों को तंबू की चौखटों, छड़ों, खूंटों, कुर्सियों और उनके सारे सामान की देखभाल करनी थी और इन्हीं से संबंधित अन्य कार्य। इसके अतिरिक्त चारों ओर के आँगन के खूंटों, उनकी कुर्सियों, खूंटियों और रस्सियों की देखभाल। निवास के सामने अर्थात दर्शन कक्ष के पूर्व की ओर सूर्योदय की दिशा में मूसा, हारून तथा उनके पुत्रों का पड़ाव था। उन्हें इज़राइलियों के लिए पवित्र स्थान की सेवा करनी थी। यदि कोई अनधिकारी व्यक्ति वहाँ जाता तो उसका वध किया जाता। एक महीने और इससे ऊपर के लेवियों के पुरुषों की, जिनका मूसा और हारून ने प्रभु के आदेश से उनके कुलों के अनुसार नामांकन किया था, कुल संख्या बाईस हज़ार थी। पहलौठों की गणना।
प्रभु ने मूसा से कहा, एक महीने और इससे ऊपर के पहलौठे इजरायली पुरुषों का नामांकन करो और उनकी गणना करो। सब पहलौठे इजरायलियों के स्थान पर लेवियों को और इजरायलियों के पशुओं के पहलौठे के स्थान पर लेवियों के पशुओं को मेरे लिए अलग करो। मैं प्रभु हूँ। मूसा ने प्रभु के आदेश के अनुसार सब पहलौठे इजरायलियों का नामांकन किया। एक महीने और इससे ऊपर के नामांकित पहलौठे पुरुषों की कुल संख्या बाईस हज़ार दो सौ तिहत्तर थी। प्रभु ने मूसा से यह भी कहा, इजरायलियों के सब पहलौठे पुरुषों के स्थान पर लेवियों को और इजरायलियों के पशुओं के पहलौठों के स्थान पर लेवियों के पशुओं को लो। लेवी मेरे हैं, मैं प्रभु हूँ। पहलौठे इजरायलियों की संख्या लेवियों की संख्या से दो सौ तिहत्तर अधिक है। उनके विमोचन के लिए तुम प्रति पुरुष के लिए पाँच शेकेल लो। वे पवित्र स्थान के शेकेलों की तौल के अनुसार हों। प्रत्येक शेकेल में बीस गेरा। तुम ये द्रव्य जिससे उन लोगों का विमोचन किया जाएगा जो लेवियों से अधिक हैं, हारून और उसके पुत्रों को दोगे। मूसा ने अतिरिक्त पहलौठे इजरायलियों के लिए पवित्र स्थान के शेकेलों के हिसाब से एक हज़ार तीन सौ पैंसठ शेकेल वसूल किए। मूसा ने प्रभु के आदेश के अनुसार ये द्रव्य हारून और उसके पुत्रों को दिया। अध्याय चार। कहातियों का कर्तव्य। प्रभु ने मूसा और हारून से कहा, लेवियों में से उन कहातियों, उनके विभिन्न कुलों और घरानों के अनुसार जनगणना करो, जो तीस वर्ष से पचास वर्ष की उम्र के हैं और जो दर्शन कक्ष में सेवा करने योग्य हैं। दर्शन कक्ष में कहातियों का कार्य है परम पवित्र वस्तुओं की देखभाल। जब शिविर को उठाना होगा, हारून और उसके पुत्र अंदर जाकर अंतरपट उतारेंगे और उससे विधान पत्र की मंजूषा ढक देंगे। वे उसके ऊपर सूस के चमड़े का एक आवरण रखेंगे।
और उसके ऊपर नीला कपड़ा बिछाएँगे। इसके बाद वे उसमें उसके डंडे लगाएँगे। भेंट की रोटियों की मेज पर वे नीला कपड़ा बिछाएँगे और उस पर थालियाँ, कलछे, घड़े और अर्घ के लिए प्याले रखेंगे। जो रोटियाँ उस पर बराबर रखी रहती हैं, वे भी उस पर रहेंगी। वे उन वस्तुओं पर लाल कपड़ा बिछाएँगे, उस पर सूस के चमड़े का आवरण रखेंगे और मेज में उसके डंडे लगाएँगे। वे नीले रंग के कपड़े से दीप वृक्ष, उसके दीपक, उसके गुलतराश और किश्तियाँ और तेल के पात्र ढक देंगे। वे उसे और उसकी सारी सामग्री सूस के चमड़े में लपेट लेंगे और उसे ले जाने के तख्ते पर रख देंगे। वे सोने की वेदी पर नीले रंग का कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर सूस के चमड़े का आवरण डाल देंगे और उसमें उसके डंडे लगा देंगे। तब वे पवित्र सेवा के लिए सब आवश्यक अन्य वस्तुओं को नीले रंग के कपड़े और सूस के चमड़े के आवरण से ढकेंगे और उन्हें ले जाने के तख्ते पर रख देंगे। वे वेदी पर की राख उठाकर उसके ऊपर नीले रंग का कपड़ा रख देंगे। तब उसके ऊपर वेदी की सेवा में आने वाली सब वस्तुएँ रखेंगे, अर्थात अंगीठियाँ, कांटे, फावड़ियाँ और कटोरे। उनके ऊपर सूस के चमड़े का आवरण रखेंगे और वेदी में उसके डंडे लगाएँगे। जब शिविर उठाया जाएगा, तब हारून और उसके पुत्र पवित्र स्थान और सब पवित्र वस्तुओं को कपड़ों से वेष्टित करेंगे। इसके बाद ही कहात और उसके वंशज उन्हें उठाने के लिए आएँगे, परंतु वे पवित्र वस्तुओं का स्पर्श नहीं करेंगे, नहीं तो उनकी मृत्यु हो जाएगी। यही दर्शन कक्ष की वे वस्तुएँ हैं जिन्हें कहाती ढोया करेंगे। याजक हारून के पुत्र एलाजार के ये कर्तव्य होंगे। दीपकों के तेल, सुगंधित द्रव्य, दैनिक अन्न बलि और अभ्यंजन के तेल का प्रबंध तथा पूरे निवास और उसके सामान का निरीक्षण और पवित्र स्थान और उसकी सामग्री की देखभाल।
प्रभु ने मूसा और हारून से कहा, इसका ध्यान रखो कि लेवियों में से कहाती वंश का अंत न हो जाए। उनके कार्य की ऐसी व्यवस्था करो कि जब वे परम पवित्र वस्तुओं के पास आएँ तो उनकी मृत्यु न हो जाए। हारून और उसके पुत्र उनमें से प्रत्येक को अपने अपने सेवा कार्य और ढोई जाने वाली वस्तु के स्थान पर ले जाएँ। इस प्रकार वे पवित्र वस्तुओं को एक क्षण भी नहीं देख पाएँगे, नहीं तो उनकी मृत्यु हो जाएगी। गेरशोनियों के कर्तव्य। फिर प्रभु ने मूसा से कहा, उन गेरशोनियों की भी उनके विभिन्न कुलों और घरानों के अनुसार जनगणना करो, जो तीस वर्ष से पचास वर्ष की उम्र के हैं और जो दर्शन कक्ष में सेवा करने योग्य हैं। शिविर के परिवहन के समय गेरशोनी कुलों का कार्य ये होगा। वे निवास के पर्दे और दर्शन कक्ष, उसके आवरण, उसके ऊपर का सूस के चमड़े का आवरण और दर्शन कक्ष के द्वार का पर्दा, आँगन के पर्दे तथा निवास और वेदी के चारों ओर के पर्दे, उनकी आवश्यक रस्सियाँ और उनकी सेवा में आने वाले सब सामान ढोएँगे। हारून और उसके पुत्रों के आदेश के अनुसार ही गेरशोनी सब कुछ ढोएँगे और दूसरे काम करेंगे। तुम उन सबको समझाओगे कि वे क्या-क्या ढोएँगे। ये दर्शन कक्ष से संबंधित गेरशोनी कुलों का सेवा कार्य होगा। वे याजक हारून के पुत्र ईतामार के निर्देशन में सेवा करेंगे। मरारियों के कर्तव्य। तुम उन मरारियों का उनके कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन करो जो तीस वर्ष से पचास वर्ष की उम्र के हैं और जो दर्शन कक्ष में सेवा करने योग्य हैं। शिविर के परिवहन के समय उनका कार्य और दर्शन कक्ष में उनकी सेवा ये है। वे तंबू की चौखटें, उसके छड़, खूंटे और कुर्सियाँ, चारों ओर के आँगन के खूंटे, उनकी कुर्सियाँ, खूंटियाँ, रस्सियाँ और उनका सारा सामान और काम में आने वाली सब वस्तुएँ ढोएँगे। तुम उनको समझाओगे कि वे क्या-क्या ढोएँगे। ये दर्शन कक्ष से संबंधित मरारी कुलों का सेवा कार्य है। वे याजक हारून के पुत्र ईतामार के निर्देशन में सेवा करेंगे।
लेवियों की जनगणना। मूसा, हारून और समुदाय के नेताओं ने उनके कुलों और घरानों के अनुसार कहातियों की जनगणना की, अर्थात उन सब की जो तीस वर्ष से पचास वर्ष की उम्र के थे और जो दर्शन कक्ष में सेवा करने योग्य थे। उनके कुलों के अनुसार उनकी संख्या दो हजार साढ़े सात सौ थी। ये कहातियों के कुलों के सब पुरुष थे जो दर्शन कक्ष में सेवा करने योग्य थे। मूसा और हारून ने उनका नामांकन किया, जैसा कि प्रभु ने मूसा को आदेश दिया था। अपने अपने कुलों और घरानों के अनुसार उन नामांकित गेर्शोनियों की जो तीस वर्ष से पचास वर्ष की उम्र के थे और जो दर्शन कक्ष में सेवा करने योग्य थे, संख्या दो हजार छह सौ तीस थी। ये गेर्शोनी कुलों के पुरुष थे जो दर्शन कक्ष की सेवा के लिए नियुक्त थे और जिनका नामांकन मूसा और हारून ने प्रभु के आदेश के अनुसार किया। उनके कुलों और घरानों के अनुसार उन नामांकित मरारियों की जो तीस वर्ष से पचास वर्ष की उम्र के थे और जो दर्शन कक्ष में सेवा करने योग्य थे, संख्या तीन हजार दो सौ थी। ये मरारी कुलों के पुरुष थे जिनका नामांकन मूसा और हारून ने किया, जैसा कि प्रभु ने मूसा को आदेश दिया था। मूसा और हारून ने जिन लेवियों का उनके कुलों और घरानों के अनुसार नामांकन किया था, जो तीस वर्ष से पचास वर्ष की उम्र के थे और दर्शन कक्ष में सेवा एवं परिवहन का काम करने योग्य थे, उनकी कुल संख्या आठ हजार पांच सौ अस्सी थी। प्रभु के आदेश के अनुसार और मूसा के निर्देशन में सबको समझाया गया कि परिवहन में उनको क्या करना है। वे प्रभु द्वारा मूसा को दिए हुए आदेश के अनुसार नियुक्त किए गए।